नमस्कार SM News में आपका स्वागत है मैं नाम है कोमल और आप देख रहे हैं SM News आज हमारे साथ हैं डॉक्टर अम्बेड कर बोध महासभा के अध्यक्षर आरेस गोतम जी साथ ही केंद्रिय शिक्षक भी है बोध धरम के सर आपका हमारे चैनल में स्वागत है आप धन्यवाद और मैं सभी को नमस्कार जैभीम कहता हूं और मैं SM News का धन्यवाद करता हूं तो कि ये देश में प्रिंट मीडिया के माध्यम से लेक्टिक मीडियम के माध्यम से बोध धरम के परचार परचार के लिए अच्छा काम कर रहे हैं मैं आपका धन्यवाद करता थैंक्यू सर अब मेरा आपसे कॉश्चन है कि बाबा साहब को बोध धरम की उपादी कहां से मिली देखिए बोधिसत इसके बाबा साथ को बोधिसत भी कहा जाता है बोधिसत 1950 में श्री लंका के अंदर एक विश्य बोध सम्मेलन हुई आता है इसके अंदर 16 देशों के पत अपने भाषन में कहा और भाषन में कहने के बाद कहा कि बोध धरम की आज भी जो जड़े हैं हमां मुझूद है क्योंकि इसका उधार उनने दिया कि देखिए भारत के जो राष्टपती है और राष्टपती पूर्शी के पीछे धम चक पावतान लिखा गया है वो बोध का परतीक है और तीसरा उन्होंने बताया अक्य जो भारते मुद्रा है भारते मुद्रा के अंदर जो असो के आश भी इसमें इस देखिए को अनदर कनून लागू ना बोध जो राज हैं बोद्राम का संबंदित हो गया है और इस वेशे जो 16 देशों के कंट्री थे उन्होंने बाबा साब को उसमें बोदी सत्व की उपादी दे और जिसका जो अप्रूल है वो वर्मा में 1925 में उसकी अप्रूल दे गई तो बाबा साब को बोदी सत्व की उपादी से लंका के समय बहुत समयलमन दे गई थी सर आपका बहुत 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 शुक्रिया हमारे चैनल से बात करने के लिए धन्यवाद अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले